हेलो welcome, मैं हूं तौसीफ और आप देख रहे हैं billi4You। और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने एप्लीकेशन को SD card में कैसे मूव कर सकते हैं, वो भी पूरी तरीके से। बहुत सारे एप्लीकेशन ऐसे होते हैं जिसे हम नॉर्मल तरीके से जो एंड्रॉयड का फीचर होता है उसके ज़रिए हम मूव नहीं कर सकते हैं, बट आज मैं आपको जो तरीका बताऊंगा उसके ज़रिए आप अपनी सभी एप्लीकेशन को पूरी तरीके से उसके सारे फाइल्स को SD card में मूव कर सकते हैं और अपने internal memory को खाली कर सकते हैं। जैसे कि अगर आप games वगैरह यूज़ करते हैं या फिर कोई भी ऐसी एप्लीकेशन यूज़ करते हैं जो कि बहुत ज़्यादा साइज़ लेता है, तो आप उसे नॉर्मल तरीके से मूव नहीं कर सकते हैं। या फिर अगर मूव भी करते हैं, जो एंड्रॉयड का डिफ़ॉल्ट फीचर होता है उसके ज़रिए अगर मूव भी करते हैं तो सारी फाइल जो है ना वो मूव नहीं होती है और स्पेस जो है ना पूरी तरह से फ्री नहीं हो पाता है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि पूरी तरीके से कम्प्लीटली किस तरीके से मूव करेंगे। बट इससे पहले आपको ये जानना ज़रूरी है कि आपका मोबाइल रूटेड होनी चाहिए और ये सिर्फ सुपर यूज़र के लिए। तो अगर आपको जानना है कि रूट कैसे करते हैं अपना मोबाइल, तो आप डिस्क्रिप्शन के लिंक को फॉलो कीजिए और उस Videos को देखिए, वहाँ पे आपको दो Videos मिल जाएंगी जिसके ज़रिए आप सीख पाएंगे कि अपने एंड्रॉयड मोबाइल को रूट कैसे करते हैं। तो खैर चलिए देख लेते हैं कि किस तरीके से हम अपने मोबाइल के एप्लीकेशन को SD card में मूव करेंगे। ओके, तो चलिए सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि मेरे मोबाइल में फ्री स्पेस कितना है। सिंपली सेटिंग्स में जाइए, सेटिंग्स में जाने के बाद मोर के ऑप्शन में या फिर स्क्रॉल डाउन करके नीचे आइए, स्टोरेज में जाइए। स्टोरेज में जाने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं अवेलेबल स्पेस जो है वो 3.68 GB है, 3.68 GB। इसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा कुछ फाइल को मूव करके कि ये स्पेस कितना ज़्यादा हो जाता है। स्टोरेज, अगर आपको सिंपल तरीके से एप्लीकेशन को मूव करना है तो सिंपली एप्लीकेशन मैनेजर में जाइए और यहाँ पे SD card का ऑप्शन है। SD card में जाने के बाद यहाँ पे जितने भी एप्लीकेशन है ना SD card के इसमें सेक्शन में, यहाँ पे जितने भी एप्लीकेशन है सभी मूव कर सकते हैं, है ना। बट यहाँ पे 100% गारंटी नहीं होती कि एप्लीकेशन के सारे फाइल्स मूव होंगे या नहीं होंगे, आपका स्पेस पूरी तरह से खाली होगा या नहीं होगा। सिंपली यहाँ पे जैसे कि मैं इस पर क्लिक करता हूँ, यहाँ पे देखिए मूव टू SD card का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कीजिए और ये एप्लीकेशन आपका SD card में मूव हो जाएगा। ये तो नॉर्मल तरीका है, बट सारे एप्लीकेशन में, सारे games में ये ऑप्शन अवेलेबल नहीं होते हैं। तो हम लोग कैसे करेंगे? तो सिंपली हमें एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना है प्ले स्टोर से। प्ले स्टोर में जाइए और सर्च कीजिए Folder Mount, Folder Mount और यहाँ पे रूट। मैंने इस एप्लीकेशन को ऑलरेडी जो है वो इंस्टॉल किया हुआ है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, आप उस लिंक को डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे आप इसकी रेटिंग देख सकते हैं, 4.2 रेटिंग है, 1 मिलियन लोगों ने डाउनलोड किया है। और इसका जो इंटरफेस है ना काफ़ी सिंपल है, मैं आपको बता रहा हूँ। मैं आपको इसे ओपन करके दिखाता हूँ। तो सिंपली मैं यहाँ पे ओपन करूँगा इसे।
और जब आप फर्स्ट टाइम इसे ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको रूट एक्सेस मांगेगा, आपको अलाउ करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑलरेडी मैं एक एप्लीकेशन जो है ना वो यूज़ कर रहा हूँ। तो आपको क्या करना है, आपको फॉर एग्जांपल games की बड़ी फाइल को या किसी भी एप्लीकेशन को मूव करना है पूरी तरीके से SD card में। तो एक तो तरीका ये है कि आप यहाँ पे सिंपली प्लस के ऊपर क्लिक कीजिए और यहाँ से जो भी फाइल्स का नाम आपको देना है और ये सोर्स फोल्डर मतलब आपको खुद से सर्च करना पड़ेगा कहाँ पे उसका जो है ना वो एप्लीकेशन का फोल्डर कहाँ पे है। तो ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है, बट आप इस मेथड का यूज़ कर सकते हैं। या फिर आप सिंपली इस मेन्यू के आइकॉन पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे जो है ना ऐप्स एनालाइज़र पे क्लिक कीजिए। ये ऑटोमेटिकली सारे एप्लीकेशन को जो है कलेक्ट कर लेगा और आपको बता देगा। ऐप्स एनालाइज़र पे मैं क्लिक करता हूँ और ये देखिए, ठीक है, ये सारे एप्लीकेशन जो है वो मेरे यहाँ पे आ गए। अब हमें क्या करना है, मूव करना है। फॉर एग्जांपल यहाँ पर रियल रेसिंग थ्री है जो कि तीन जी बी की फ़ाइल है, है ना। मैं इसे मूव करना चाहता हूँ अपने SD card के अंदर। यहाँ पे सारे एप्लीकेशन आपके आ जाएंगे, जो भी एप्लीकेशन होगा सारे एप्लीकेशन आपके यहाँ पे आ जाएंगे। सिंपली मैं यहाँ पे रियल रेसिंग के ऊपर क्लिक करता हूँ, ये देखिए रियल रेसिंग के ऊपर आ गया। यहाँ पे इसका लोकेशन भी है कि ये फ़ाइल कहाँ पे अवेलेबल है। अब यहाँ पे आप इस पर क्लिक कीजिए क्रिएट पेयर के ऊपर। ओके, यहाँ पे आ रहा है क्रिएट पेयर, नाम जो है जो है वही है। यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि आप जो है ना इसका डेस्टिनेशन फोल्डर खुद से बनाना चाहते हैं या फिर मैं ऑटोमेटिकली खुद से क्रिएट कर लूँ, मतलब कहाँ पे इसे SD card में कहाँ पे इसे सेव करना है वो आप खुद से तय करेंगे या फिर ये एप्लीकेशन जो है वो खुद से ऑटोमेटिकली तय कर ले कि हाँ इसे यहाँ पे सेव करना है। तो मैं हमेशा कहूँगा आपको कि आप सिंपली जो है ऑटोमेटिकली इस पे रहने दीजिए और सिंपली येस पे क्लिक कर दीजिए। येस, ये ऑटोमेटिकली इसने डेस्टिनेशन फोल्डर जो है वो चूज़ कर लिया। अब यहाँ पे इस आइकॉन पे क्लिक कर दीजिए, फोल्डर पेयर सेटिंग्स के आगे जो ये है सही का आइकॉन, उस पर क्लिक कर दीजिए। येस, ओके का आइकॉन, येस। और ये देखिए मूविंग का जो प्रोसेस है वो हमारा स्टार्ट हो गया। आप यहाँ पे देख सकते हैं मूविंग फाइल, और इसमें आपकी जितनी बड़ी फाइल होगी उतना ज़्यादा टाइम लगेगा। तो आपको क्या करना है, इंतज़ार करना है। जितनी ज़्यादा बड़ी फाइल होगी उतना ज़्यादा जो है ना इसमें टाइम लगेगा। तो मैं यहाँ पे वेट करता हूँ। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये 99% हो चुका है। हो सकता है कि आपकी एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा टाइम लग जाए, तो आप इंतज़ार कीजिएगा, आप परेशान मत होइएगा। Finished moving real racing three, okay, हमारा ये फिनिश हो चुका है। अब हम लोगों को क्या करना है, अगर इसे हम लोगों को प्ले करना है, मैं फिर से बैक होता हूँ, मैं सिंपली इसको ओपन करता हूँ अगेन। अब अगर हम लोगों को इसे प्ले करना है तो हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, यहाँ से इसे ऑन करना पड़ेगा, है ना। रियल रेसिंग थ्री यहाँ पे इसे हम लोगों को ऑन करना पड़ेगा। यहाँ से अगर इसे ऑफ़ कर देना हो तो आप यहाँ से सिंपली ऑफ़ कर दीजिए, तब ये गेम जो है ना वो प्ले नहीं होगा। तो एक बेनिफिट इसका ये भी है कि आप फॉर एग्जांपल आप चाहते हो कि गेम प्ले ना हो तो आप इसे यहाँ से ऑफ़ कर सकते हो। ओके, अब चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि मेरा जो internal memory है वो बढ़ा है या नहीं बढ़ा है। ओके, चलिए फिर से चलते हैं सेटिंग्स में। एंड सेटिंग्स में जाने के बाद अगेन मोर्स आई थिंक 3.68 जीबी था या स्टोरेज, और ओ माय गॉड यहाँ पे 6.73 जीबी जो है ना वो हमारा खाली हो गया। तो ऐसे ही और भी गेम्स हैं मेरे पास, बहुत बड़े बड़े गेम्स हैं, तो मैं उनको मूव कर सकता हूँ यहाँ पे और भी ज़्यादा मैं खाली कर सकता हूँ, है ना। तो 3.68 जीबी था, यहाँ पे 6.73 जीबी, तो 3 जीबी के अप्रॉक्स जो है वो यहाँ पे हमारा memory जो है वो खाली हो गया। तो आपको बहुत ही सिंपल स्टेप फॉलो करने हैं, आपको अपने मोबाइल को रूट करना है। अगर आपको रूट से रिलेटेड Videos देखनी है तो आप देख सकते हैं। उसके बाद आपको एक एप्लीकेशन Folder Mount जो है ना वो आपको डाउनलोड करना है, उसे इंस्टॉल करना है, रूट एक्सेस अलाउ करना है एंड देन ओपन करके सिंपली यहाँ से आपको ऐप्स एनालाइज़र में जाना है और यहाँ पे जितने भी एप्लीकेशन हैं वो सारे आपके यहाँ पे आ जाएंगे। यहाँ पे जैसे देख सकते हैं कि इस गेम को भी मैं यहाँ पे मूव कर सकता हूँ। सिंपली यहाँ पे क्रिएट पेयर के ऊपर क्लिक कीजिए और यहाँ पे ये पूछ रहा है कि आप डिफ़ॉल्ट यहाँ पे चूज़ करना चाहते हैं। फॉर एग्जांपल अगर आप नो पे क्लिक करते हैं तो यहाँ से आपको डेस्टिनेशन फोल्डर जो है ना वो खुद से चूज़ करना पड़ेगा, तो मे बी उसमें कुछ एरर वगैरह आ जाए तो इस तरह की problems हो सकती है।
तो मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा, तो प्लीज़ Like ज़रूर कीजिए। अगर आप डिसलाइक करते हैं तो वजह ज़रूर बताइएगा। तो खैर चलिए मिलते हैं ऐसे ही और भी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ नेक्स्ट वीडियो में। खुदा हाफिज़, अपना ख्याल रखिएगा।